मैंस गुड़ मॉर्निंग दिस र मंघ पंडे वेल्कम टुमांडर यूट्व वीडियो तो आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम बिना इंवेस्ट करें बिना किसी इंवेस्टिमेंट के मतलब की जीरो इंवेस्टिमेंट के business कैसे श्टार्ट करें ठीक है तो आज हम एक business के बारे में जानना ठीक है उसका नाम है वेस्टीज ठीक है वेस्टीज एक प्रकार का वह हमें मतलब अम उसके ऐसे वह होता है मतलब की है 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 फ्रेंड्स गुट मॉर्निंग डिस इस मैंग पंडे वेलकम टू माइं अधर यूट्यूब वीडियो तो आज की वीडियो में हमार जो टॉपिक है कि हम बीना इन्वेस्टमेंट के बिजनेस कैसे स्टार्ट करें ठीक है तो आपको यह तो पता ही होगा कि अभी लॉडाक डं चाहीं था ठीक है तो और क्या कारण बहुत स्टार्ट करेंगे तो उसके लिए किया कर ने कि क्या करते हैं हमारा एक अमयर देश के लिए एक एसी कंपणी है जो हमें बस्टमे से विजनेस के लिए प्रवाइड करते हैं ठीक है मतलब की हम खुद का बिजनेस start करते हैं उसमें क्या करना है ठीक है cupcake उसमें Ne investment करने न कुछ करनेटी जैसे बिजनेस में investment करना पुरता है ठीक है तो वो company खुद कहती है कि हम आपसे कोई investment नहीं मंगते हम आपसे कुछ पैसा नहीं मंगते इस business में आप अपने मेहनत इसमें लगाई है ठीक है और इस मेहनत के द्वारा आप business start कर सकते यहां तक मतलब business का मतलब आप जो काम करोगे वह आप आप खुद की मालिक मतलब की खुद मालिक होगे उस चीज में अपनी business में ठीक है तो उसका क्या है कि एक company है हमारे भारत में ठीक है जिसे कहते हैं वेस्टीज ठीक है वेस्टीज मार्केटिंग डायरेक्ट selling company direct marketing company do company क्या करती है फिए वो company के व tat 6 आपको यह कहती है कि आप अपने शॉक खोल चेंज करो ठीक है आप अपने शॉक को चेंज करोगी इतरी लायफ हो जाएगी मतलब ठीक है आप मतलब कि आपका जो राशन है ठीक है जो दिनचरिए में यूज करते हो जो डेली यूज़ करते हो जो आप सोने से ऊठके brush भी ठीक है टंग cleaner, paste, soap, sample जो आप चाहेँ ठीक है बरतंद होने के लिए wimbar जो भी मतलब की बरतंद होने के लिए साबून ठीक है आप जो भी चीज़ी यूज़ करते हैं जो दिनचारीय में यूज़ करते हैं वो आप वेस्टीज से खरी दिए वेस्टीज क्या करती है आपको 10 से 20 परसेंट का डिसकॉंट देती है साथ ही अगर आप इस कंपनी से कंसिस्टेंसी ओफर हर महिने लेते हो ठीक है मतलब कि आपको अगर आप हर महिने अपने अपने यहां 3,000 यानि 3,000 की शॉपिंग करते हो फ्रॉम वेस्टीज कंपनी ठीक है तो वेस्टीज कंपनी आपको क्या करती है 14 रुपए डिसकॉंट जेती है ठीक है यदि आप इसी कंसिस्टेंसी ओफर को रेगुलर फॉलो करते हो मतलब कि अगर लगातार आप 3 महिने तक ठीक है कांसिस्टेंसी तीन से चार महिने तक लगातार कंसिस्टेंसी ओफर फॉलो करते हो मतलब हर महिने 3,000 की शॉपिंग करते हो ठीक है अगर वेस्टीज कंपनी से तो क्या होगा आपको पांचमे महिने की या फिर चौथे महिने की जो प्रोडक्ट है जो कि 3,000 की होती है वो आपको फ्री मिलेगी ठीक है उससे क्या होगा अगर आप लगातार 4,000 लगातार 4 मेने तक की शॉपिंग करते हो ठीक है तो आप 12,000 की 12,000 की बिल पे करते हो ठीक है मतलब की हमको क्या करना है 3600 का मंथली 3600 की चीड लेंगे जिसमें हमें बिल कितना मिलेगा 3000 का ठीक है 600 बज गया ठीक है उसमें से कुछ भी करके आपको कुछ डिसकॉंस कुछ बोनस ठीक है और कुछ प्रोड़क्ट कुछ 100-200 के प्रोड़क्ट्स आपको फ्री मिलते है साथ है क्या होगा हम लगातार इसी कंसिस्टेंसी ओफर को चार मेंने तक यूज़ करते हैं मतलब की 3000 गुणा चार ऐसे करके तो कितना हजार हो गया 12000 हो गया ठीक है और हमको कितना एक मैने हम कितना बजाते हैं कि हम लगभग 3 से हुए रुपझे क्या होगा 앞 मतलब की 1464 गलब बजाते हैं और कुछ भी करके हमारे बोनस हो जाता है ठीक है सब कुछ मिलाके हमारा 14-15 ऐसे कुछ हो जाता है ठीक है तो क्या करते हैं हम लगातार चार मेने तक उस चीज को यूज करते हैं मतलब कि आपको 5000 मेन की 3,000 की शॉपिंग आपको low money मिलेगी ठीक और क्या होगा आपको शिव करेंगे उसमें से आप 7,000 रुपई से करेंगे ठीक है 7,000 रुपई आपको छूट मिलेगी मतलब और क्या होगा कि जैसे हमने देखा कि लगातार चार मीने तक तीन हजार की शॉपिंग करते तो कितना हजार होगे बारह हजार ठीक है 12,000 में हमको हर महिने bonus, free products ठीक है और कुछ discount करके हमारा जो है वो 4,000 जो 12,000 है वो cut के 7,000 हो जाता है 7,000 मतलब की हमें 12,000 में किवल 7,000 हमारे मतलब की हमें वापस मिल जाता है 7,000, 12,000 में 7,000 ठीक है, बचा कित्ता 5,000, तो 5,000 हम एक महिने में मतलब की 5 महिने मतलब आप समझ गए कि आपको एक महिने केवल 1000 यूज़ कर रहे हैं ठीक है और आपको 3000 की product मिल रही है तो अगर आपको वेस्टीज से shopping करनी है ठीक है तो आप आप अपने आसपस संपर कर सकते है जो लोग वेस्टीज से जोड़ना चाहते है ठीक है या फिर मुझे इंस्टाग्राम में अपना डीटेल भीच सकते हैं मैं कुछ वैसा की डीटेल आप अपने नॉमिनी से संपर्ण सारी नॉमिनी बोलता हूँ किसी ऐस संपर्ण से कर सकते डीटेल से जो वेस्टीज कंपनी में जोइन हों ठीक है उससे क्या होगा कि जॉइन होने से आपको एक फायदा है कि जो वैस्टीज कंपनी में आकर जो और प्रोड़क्त है, ठीक है, अगर आप वेस्टिज कमपनी में जोईन होते हो, उसके डिस्टिब्यूटर बनते हो, ठीक है, तो 200 रूपए की चीज, आपको 1500 रूपए में मिल सकती है, मतलब की मिलती है, ठीक है, ऐसा होता है, ठीक है? तो यही था कि Westridge Company त्वारा और एक बात है हां कि जो Westridge Company है वो इंडिया की number one direct selling company बन चुकी है 2004 में इसका निर्मान हुआ था इसका इसकी स्थापना हुई थी Westridge Company की और 2020 तक आते काते ये भारत की number one direct selling company बन चुकी है और दुनिया में लगभग तीसवे नंबर पर पहुंच चुकी है ठीक है और यह है कि डारिक जो वेस्टी में हम जो भी यूस करते हैं ठीक है वो सारे प्रोडक्ट्स आयूरवेदिक होते हैं चाहे आप कोई कुछ भी लीजिए ठीक है आपको इम्म्यूनिटी बढ़ानी है यहां से कुकिंगृ खरीजी सकते हैं अपको माइनस होगा अपको पद्स से पंद्रा यह नहीं 20 % आपको मैनस होगा ठीक है से जो रूपीस है या पिर मतलब मतलब की आपकी जो प्राइस है ठीक है और यही था कि और यह लगभग मोर देन टेन कंट्रीस तो मोर देन ठीक है यह मतलब की डारेक्ट सेलिंग होती है ठीक है दुबाई यूए ऐसे अरब कंट्रीस में और बहुत सारे कंट्रीस में वेस्टीज की कंपणी जो प्रोडक्ट्स है वह सप्लाई की जाती है ठीक है सप्लाई मतलब की डिस्ट्रिब्यूट की जाती है हर जगा तो अगर आप इस कंपणी में जॉइन होना चाहते हैं जरूर हो यह मैं ख वाजु में आप जो घर के बाजु में आप फिर जहां राशन के समान लेते ऋषाव जहांसे भी आप जो समान लेते है कि ऩिक दिनचरिय का उसको आपकोört Uh वेस्टीज से खरीदना है और कुछ नहीं करना शीम पर आप चीज़ करीना कर लोगे ठीक है और ये मैंने कहता है ये हमारे जो बहुत सार हैं ठीक है वो लोग कहते हैं जो लोग इसमें जॉइन हुए है और अपना एक साल डेढ़ साल दो साल के अंदर तीन साल के अंदर या फिर 4-5 लग तो बहुत कम बोल रहा हूँ हमारे सार है ठीक है वह हर मन्थली 10 म refuse ज़रूर विडियो मिलते हैं नेक्ष्ट वीडियो मैं वन्दे मात्र।